आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न है, निम्न में से सही कथन को चुनिए जिसमें जंतु के शरीर में जल लवण संतुलन बना रहता है। पहला विकल्प दिया गया है, जल न मिल पाने की स्थिति में ऊंट मूत्र नहीं बनाते और यूरिया को ऊतकों में संचित करते हैं। दूसरा विकल्प है, जब सॉल्मन मछली स्वच्छ जल में होती है तब यह अपनी क्लोम झिल्ली द्वारा एकत्रित लवणों का अधिक मात्रा में उत्सर्जन करती है। तीसरा विकल्प है, पैरामीशियम में सांद्रित लवण द्रव्य को संकुचन रिक्तिका द्वारा बाहर निकाला जाता है। चौथा है, अधिकांश स्वच्छ जलीय जंतुओं का शारीरिक द्रव बाहरी माध्यम से प्रवेशित जल के प्रति हाइपोटोनिक होता है। तो हमें देखना है कि इनमें से सही कथन कौन सा है, यानी कि तीन कथन गलत और एक सही विकल्प को हमें चुनना है। और हमें इसमें दिया गया कि जंतुओं के शरीर में जल लवण संतुलन के बारे में ये विकल्प दिए गए हैं। पहला कथन हमें दिया है, जल न मिल पाने की स्थिति में ऊंट मूत्र नहीं बनाते और यूरिया को ऊतकों में संचित करते हैं। तो पहले नंबर का कथन सही है, क्योंकि हमें पता है ऊंट जो है उसको हम रेगिस्तान का जहाज बोलते हैं और ऊंट रेगिस्तान में रहने के लिए अनुकूलित होते हैं। और अनुकूलन की कंडीशन में क्या होता है, इनके शरीर में जो कुबड़ पाई जाती है उस कुबड़ में ये वसा का संग्रह कर लेते हैं। लेकिन ये भोजन का संग्रह तो यहाँ कर लेते हैं, लेकिन ऊंट जो है एक बार में लगभग 80 लीटर तक पानी पी जाते हैं। एक बार पानी पीने के बाद इनको कई दिनों तक प्यास नहीं लगती। और ये जो पानी होता है इसको ये इस प्रकार से काम में लेते हैं, अगर पानी ना मिले तो ये मूत्र जो है वो या तो उत्सर्जित नहीं करेंगे या फिर बहुत ही सांद्रित मूत्र उत्सर्जित करते हैं, बहुत सांद्रित मूत्र उत्सर्जित करते हैं। और या फिर क्या होगा कि मूत्र में जो यूरिया होती है उस यूरिया को ये ऊतकों में संग्रहित कर लेते हैं, यूरिया को ऊतकों में संग्रहित कर लेते हैं। इस प्रकार से इनकी बॉडी या शरीर से बहुत ज़्यादा पानी का निष्कासन नहीं होता और ये आसानी से वहाँ पे सरवाइव कर सकते हैं, जीवन यापन कर सकते हैं। तो पहले नंबर का कथन सही है। दूसरा हमें दिया गया है, जब सालमन मछली स्वच्छ जल में होती है तब यह अपनी क्लोम झिल्ली द्वारा एकत्रित लवणों का अधिक मात्रा में उत्सर्जन करती है। तो सालमन मछली जो है वो स्वच्छ जल में होती है। स्वच्छ जल में कंडीशन क्या होती है कि स्वच्छ जल जो है वो जंतु के शरीर की तुलना में हाइपोटोनिक होता है, हाइपोटोनिक यानी कि इसका सांद्रण जंतु के शरीर की तुलना में कम होता है। हाइपो का मतलब कम और जंतु के शरीर का सांद्रण ज्यादा होता है।
लेकिन अगर स्वच्छ जल में ये मछली उपस्थित है, उस कंडीशन में लवण ऑलरेडी कम होंगे जल में तो कम लवण होंगे तो उनको उत्सर्जित करने की ज़रूरत नहीं होगी। तो इस प्रकार से यहाँ दिया गया कि अधिक मात्रा में उत्सर्जन करती है तो ये कथन गलत है। तीसरा हमें दिया गया है, पैरामीशियम में सांद्रित लवण द्रव को संकुचन रिक्तिका द्वारा बाहर निकाला जाता है। पैरामीशियम मोस्टली पाए जाते हैं स्वच्छ जल में। स्वच्छ जल में पाए जाते हैं, इसका मतलब लवण कम होंगे और लवण कम होंगे तो लवणों का उत्सर्जन ना होके जल या फिर पानी का उत्सर्जन होगा रिक्तिका के द्वारा, ना कि लवणों का उत्सर्जन होगा। तो तीसरे नंबर का विकल्प या कथन गलत है। उसके बाद में हमें चौथे नंबर का कथन दिया गया है, अधिकांशतः स्वच्छ जलीय जंतुओं का शारीरिक द्रव बाहरी माध्यम से प्रवेशित जल के प्रति हाइपोटोनिक होता है। तो ये कथन भी गलत है, क्योंकि स्वच्छ जलीय जंतु जो होते हैं उनका शारीरिक द्रव बाहरी माध्यम से प्रवेशित जल की तुलना में ज़्यादा होता है, जिसे हमने यहाँ पे देखा था, क्योंकि स्वच्छ जल जो है उसमें लवणों की मात्रा कम होती है और कम होने के कारण हाइपोटोनिक कंडीशन पाई जाती है और जंतुओं का शरीर जो है वो हाइपरटोनिक कंडीशन में पाया जाता है, यानी कि जंतुओं में लवण ज़्यादा होते हैं। तो इस प्रकार से ये भी गलत है। तो यहाँ पे हमारा उत्तर आ जाएगा विकल्प नंबर एक।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।